Shiv Shakti astrology में आपका स्वागत है। आज हम आप चर्चा करेंगे, जैसे आप लोग देखते हैं पंचांग आप उठाते हैं तो पंचांग में जो कोई शुभ मुहूर्त देखते हैं तो वहाँ पर भद्रा लिखा रहता है। भद्रा लिख करके वो मुहूर्त तो लिखा हुआ है लेकिन वो त्याज्य मान दिया जाता है। तो जहाँ जहाँ पे भद्रा लिखी हुई रहती है कि भद्रा इस समय से इस समय तक है, इस समय से इस समय तक है, उसमें कोई कार्य नहीं, कोई शुभ मुहूर्त नहीं किया जाता। और आप भी ने भी देखा होगा कि आजकल बहुत चर्चा भी होती है, जैसे रक्षाबंधन आ गया, होलिका दहन का समय आ गया, तो भद्रा की बहुत ज़्यादा चर्चा हो जाती है। तो ये भद्रा है क्या, पहले तो आप ये समझ लो। ये भद्रा जो है शनि की बहन है। जैसे शनि अनिष्टकारी होता है, इसी तरह जो भद्रा का जब समय होता है उस समय भद्रा जब शनि की बहन है तो शनि जैसा ही कार्य करती है। यानी जिस पीरियड में अगर कोई हम कोई कार्य करते हैं, शुभ कार्य करते हैं, तो अनिष्टकारी हो जाती है। लेकिन कोई अनिष्टकारी हो काम करने जा रहे हैं उसके लिए वो शुभकारी हो जाती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखो, जब भद्रा लगी हुई है तो हम शुभ काम नहीं कर सकते। कोई अनिष्ट कार्य है, उद्दंड वाले काम है, अभी मैं आपको सिखाऊंगा, वो उस कार्य के लिए प्रशस्त मानी गई है, शुभ मानी गई है। तो आप भद्रा के बारे में आप विचार करोगे कैसे, तो आज हम यही चर्चा करेंगे कि जैसे भद्रा में हमें क्या कार्य नहीं करने चाहिए। ठीक है, पहले आप समझ लीजिए कि जैसे भद्रा काल कहीं लगी हुई हो तो उसमें आप विवाह है, मुंडन है, गृह आरंभ है, गृह प्रवेश है, रक्षाबंधन है, होलिका दहन है, कोई भी शुभ कार्य आप नहीं करोगे। भद्रा लगी हुई है, पंचांग में आपने देखा भद्रा लिखी रहती है, इस ता-, इस तारीख को इतने बजे शुरू होगी, इतने बजे समाप्त होगी। उस पीरियड के बीच में आप ये कार्य नहीं करेंगे। क्या कार्य आप कर सकते हो, उस कार्य को क्या कर सकते हैं? जैसे भद्रा काल में शत्रु का उच्चाटन करना है, शत्रु संबंधी कोई कार्य करने हैं, जप करना है, तंत्र मंत्र करना है, वो कार्य आप कर सकते हो। दूसरा है स्त्री प्रसंग है, स्त्री के साथ प्रसंग है संतान प्राप्ति के लिए, वो आप कार्य कर सकते हो। यज्ञ करना है, यज्ञ कर सकते हो। शत्रुओं पर अपने अस्त्र शस्त्र का प्रयोग कर सकते हो। मुकदमा दायर करना है, मुकदमा दायर कर सकते हो। आग लगाना है, कहीं किसी के यहाँ आग लगाना है, पहले दुश्मनी में लोग एक दूसरे के घर में आग लगा देते थे, तो इस तरह की आग लगाना है। कोई भट्ठी है या भट्ठी है, कोई भट्ठा लगा रहा है, या कुम्हार जैसे भट्ठी अपनी लगाता है, या ईंट का भट्ठा, उसमें आग लगाना है, तो इसमें आग लगाने का भद्रा काल में आप कर, करा सकते हैं। किसी वस्तु को काटना है, गाय भैंस का व्यापार करना है, तो इससे संबंधी जो कार्य है वो भद्रा में किए जा सकते हैं, वो किए जाते हैं, तो उसके लिए शुभ कार्य है। लेकिन कोई शुभ कार्य आप करने जा रहे हैं, विवाह है, मुंडन है, गृह आरंभ है, गृह प्रवेश है, रक्षाबंधन है, होलिका दहन है, इस तरह के कार्य हमेशा भद्रा में वर्जित माने गए हैं। लेकिन भद्रा में एक परिहार भी बताया गया है।
पहले मैं भद्रा का वास बता देता हूँ, फिर उसके बारे में बताऊंगा, नहीं तो आपके समझ में नहीं आएगा। भद्रा के तीन वास बताए गए हैं कि स्वर्गलोक की भद्रा, मृत्युलोक की भद्रा, पाताल लोक की भद्रा। और इनका फल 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 जो है वो अलग अलग है। जो हमारा श्लोक कहता है कि स्वर्गे भद्रा शुभम कार्य पाताले चा धनागमा, मृत्युलोके यदा वृष्टि, मृत्युलोके यदा वृष्टि सर्व कार्य विनाशिनी। यानी जो मृत्युलोक स्वर्गलोक की जो भद्रा है शुभ कार्य में प्रशस्त मानी गई है। अगर भद्रा लगी हुई आपने देखा और वो भद्रा स्वर्गलोक की है तो उसमें आप ये शुभ कार्य कर सकते हैं, जिसको मना कर देते हैं। अगर स्वर्गलोक की भद्रा है तो आप वो कार्य कर सकते हैं। पाताले चा धनागमा, अगर वो भद्रा जो है मृत्युलोक की है तब भी आप धनागमन के लिए, आप धन से संबंधित कोई कार्य करने जा रहे हैं उसके लिए वो प्रशस्त मानी गई। मृत्युलोक यदा वृष्टि, यदि मृत्युलोक की वृष्टि मतलब भद्रा है तो सर्व कार्य विनाशी, तो हर कार्य का वो विनाश करेगी, हर काम में अड़चन डाल देगी। तो इनके कहने मतलब है भद्रा भी के तीन वास है, स्वर्गलोक, पाताल लोक, मृत्युलोक। तो स्वर्ग और पाताल लोक की अगर भद्रा है तो वो शुभकारी होगी और मृत्युलोक की है तो अनिष्टकारी है। लेकिन इसको हम जानेंगे कैसे? तो इसका निकाला जाता है जो चंद्रमा, हमारा चंद्रमा जिस किस राशि में गोचर कर रहा है उसके अनुसार हमें बताते हैं। जैसे भद्रा का विचार करना है, उसका लोकवास निकालना है, तो आप क्या है इस तरह से चार्ट बना लेना, लोकवास, स्वर्ग, पाताल, भूलोक। अब राशि के अनुसार देखें कि चंद्रमा आपका जो गोचर कर रहा है, चंद्रमा मेष राशि, वृष राशि, मिथुन या वृश्चिक राशि में गोचर कर रहा है तो समझ लेना कि वो स्वर्गलोक में है। तो भद्रा कहाँ है? भद्रा लगी हुई है और उस दिन चंद्रमा किस राशि में गोचर कर रहा है? मेष, वृष, मिथुन, कर्क। क्योंकि पत्रा देखोगे तो पत्रे के सामने ही लिखा रहता है कि चंद्रमा इस राशि में गोचर कर रहा है। नहीं समझ में आता, मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोग प्रैक्टिकली अगर करोगे तो आपको पता चल जाएगा चंद्रमा किस राशि में गोचर कर रहा है। ये मैं आपको पंचांग में दिखा दे रहा हूँ, ये नोट कर लीजिए। जैसे ये भद्रा लिखा हुआ है, ये रहा तीन दिसंबर, तीन दिसंबर को ये भद्रा लगी हुई है, ये देख लीजिए मेरी उंगली के पास, ये रख तीन तारीख को, और ये लिखा भद्रा, और अगले दिन चार तारीख को घटी तीन घटी चौवालीस मिनट तक ये है। तो इसका मतलब जो भद्रा जो लगी है तीन तारीख को लग गई है तीस पैंतीस पे घटी पे, और अगले दिन चार तारीख को इतने तक थी। किस राशि में थी? सिंह राशि, ये देखें ना सिंह राशि। तो इसी तरह हर पंचांगों में ये भद्रा आपको दी रहती है, वहाँ से आप लोग सीखेंगे। तो मैंने देखा कि चंद्र राशि अगर भद्रा इस राशि पे है तो स्वर्गलोक के पास है। अगर बात कहीं लिखा हुआ है कन्या, तुला, धनु और मकर राशि में अगर चंद्रमा गोचर कर रहा है तो पाताल लोक में भद्रा को समझोगे, और कहीं भूलोक में जैसे चार, पाँच, ग्यारह, बारह, इसमें अगर भद्रा लिखी हुई है, इसमें भद्रा है, तब समझ लेना कि भद्रा का वास कहाँ है, भूलोक में है। और देख लो, ये तो हो गया भद्रा। और इसमें भद्रा जब इस लोक में वास करे तो उसका मुख किधर होगा? तो भद्रा का मुख अगर वो स्वर्ग लोक में है तो भद्रा का मुख कहाँ है? उधर यानी ऊपर को देख रही है, ऊर्ध्वमुखी है। यदि पाताल लोक में भद्रा का वास है छः सात नौ दस, तो समझ लो भद्रा का मुख किधर को है, पाताल लोक की तरफ है, वो नीचे को देख रही है। यदि भद्रा आपकी चार पाँच ग्यारह बारह में है, यानी कर्क में, सिंह में, कुंभ और मीन राशि में चंद्रमा उस समय गोचर कर रहा है और उस समय भद्रा लगी हुई, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया कि सिंह राशि में उस समय भद्रा थी, तो इसका मतलब भद्रा का मुख किधर हो गया, सम्मुख है। तो इसमें हम कोई भी शुभ कार्य नहीं करेंगे। अगर हम शुभ कार्य करेंगे ना तो यजमान का अनिष्ट हो जाएगा। तो इसलिए आप ध्यान रखो कि जब तक भद्रा लगी हुई है उस भद्रा काल में कोई भी शुभ कार्य आप लोग नहीं करेंगे, ठीक है। किस तरह से भद्रा आपको मैंने पंचांग में भी बता दिया कि कैसे भद्रा लिखी रहती है और कहाँ पे चंद्रमा लिखा रहता है वो आपको बता दिया। तो इसलिए कहा, कहा गया है कि स्वर्गीय भद्रा, अगर स्वर्ग लोक में भद्रा है तो ऊर्ध्वमुखी है, ये शुभ कार्य है, इसमें आप शुभ कार्य कर सकते हो। यदि पाताल लोक की भद्रा है और अधोमुखी है, वो नीचे देख रही है, तब भी आप कार्य शुभ कार्य कर सकते हैं। यदि भद्रा जो है सम्मुख आ गई है और कर्क सिंह कन्या इसमें है, तब आप कोई भी कार्य शुभ कार्य नहीं करेंगे। कोई ऐसा कार्य कर सकते हो जब ये है शत्रु उच्चाटन, स्त्री प्रसंग, यज्ञ है, शस्त्र का प्रयोग, मुकदमा करना, आग लगाना, हाँ, वस्तुओं को काटना पीटना, इस तरह के काम इसमें किए जा सकते हैं। तो ये तो हो गया भद्रा का के बारे में। और एक चीज़ और भद्रा का परिहार जो बताया गया है शास्त्रों में, <clears throat> तो वो भी ध्यान रखें कि अगर भद्रा जो है उसका पुक्षकाल है, यदि भद्रा का पृक्षकाल है तो उसमें भी आप लोग जो है वो कर सकते हैं, शुभ कार्य कर सकते हैं भद्रा का। तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे नहीं आप लोगों को दिमाग में रहेगा कि तिथि पूर्वजा भद्रा, दिवह भद्रा प्रकृतता, तिथि ऋतुरजः भद्रा रात्र भेद कथ्यते। अर्थात क्या है कि अगर दिन तिथि के पूर्वार्ध में अगर प्रारंभ है भद्रा, अर्थात तिथि दिवस के पूर्व भाद्र में आरंभ भद्रा और तिथि के रात्रि भाद्र में हो जाए तो दोष कारण होकर सुखदायिनी हो जाती है। इनके कहने मतलब ये है कि अगर कोई तिथि है, मान लो भद्रा आपकी शुरू हुई कब, रात्रि में, रात्रि में शुरू हो रही है और वो अगले दिन दिन में समाप्त हो रही है, तो जो दिन का जो सूर्योदय के बाद जो भद्रा का समय रह जाएगा वो क्या कहलाएगा? वो पक्ष काल कहलाएगा। उस समय आप कोई कार्य करेंगे वो शुभ कार्य होगा, शुभ कार्य नहीं होगा। और इसी तरह अगर दिन में भद्रा लगी है, सुबह दिन में लग गई है और उसका लास्ट का समय रात्रि में समाप्त हो रहा है, तो लास्ट में जो रात्रि के समय जब समाप्त हो, जो, जो पीरियड होगा उसमें आप कोई कार्य करते हैं तो वो भी शुभ होगा, वो अनिष्टकारी नहीं होगा। तो इस तरह भद्रा का परिहार आप देख सकते हैं, तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, तो इसमें कार्य किए जा सकते हैं। तो इस तरह भद्रा का विचार करना आपको आना चाहिए, क्योंकि आजकल भद्रा के बारे में लोगों ने हवा बना दिया है, तो बहुत बहुत सा तर्क दे देते, कुतर्क भी दे देते हैं लोग, तो उससे मैं ध्यान नहीं देना है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि अगर भद्रा लगी है तो कोई शुभ कार्य वैसे नहीं किया जाता, लेकिन अगर वो भद्रा स्वर्ग लोक की है, पाताल लोक की है, इसको विचार करोगे आप तब आप कार्य शुभ कार्य करा सकते हो। और मृत लोक की भद्रा है तो वो शुभ कार्य के लिए वर्जित है, और जो खड़कर्म है इस तरह के उसके लिए प्रशस्त है, मानी गई है भद्रा। तो इस तरह से आप लोग भद्रा का विचार करेंगे। यदि आप लोगों को भद्रा विचार में कहीं किसी प्रकार की दिक्कत परेशानी आ रही बता देना। इस चीज़ का ध्यान रखोगे कि भद्रा में कोशिश करना कि कोई भी शुभ कार्य आप लोग ना करावें, और जब भद्रा का वास मृत्यु लोक में हो। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इस तरह ज्ञानवर्धक चीज़ें हमें आप लोगों को सिखाता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।